हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, बोर्ड परीक्षाएं नज़दीक हैं और आपने अच्छी तैयारी कर ली होगी, इसीलिए आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं प्रश्नावली 15 का रिवीजन वर्क। और इससे आप अपने पढ़े हुई जो भी आपने कॉन्सेप्ट पढ़े हैं उनका आप रिवीजन भी कर सकते हैं और हो सकता है अभी जो हम क्वेश्चंस करने वाले हैं उनमें से ही कुछ क्वेश्चंस आपको बोर्ड एग्जाम में मिल जाएँ। तो दोस्तों, इन वीडियोज़ में हम बात करेंगे उन छोटे प्रश्नों की जो प्रश्नावली से पूछे जा सकते हैं और साथ ही पिछले पाँच वर्षों में जो बोर्ड परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं वो भी मैं इसमें सम्मिलित कर रहा हूँ। तो आप पूरा वीडियो देखें और क्वेश्चंस को डीपली समझें ताकि एग्जाम में यदि इनमें से कोई क्वेश्चन आ जाए तो आप अच्छे मार्क्स ला सकें। तो देखिए, पहला प्रश्न जो हमने लिया है प्रायिकता से रिलेटेड, इसमें पहला प्रश्न है निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है। जैसा कि हम जानते हैं, घटनाएं दो तरह की घटनाएं हम बात कर रहे हैं, एक तो निश्चित और एक असंभव। तो निश्चित घटनाएं वो होती हैं जिनका घटित होना निश्चित है, डेफिनेट वो घटित होंगी, तो ऐसी घटनाएं कहलाती हैं निश्चित घटनाएं। कुछ एग्जांपल्स अगर हम बात करें, मान लीजिए पेपर में आपके पास एग्जांपल कुछ इस तरह से आ जाए कि एक बॉक्स में 10 पेंसिलें रखी हुई हैं, तो उनमें से किसी एक पेंसिल को निकालने की प्रायिकता क्या होगी। तो अब यहाँ पर आपको केवल ये सोचना है कि स्थितियां जो यहाँ बन रही हैं क्या वो निश्चित हैं। अगर आपने बॉक्स में पेंसिल्स रखी हैं तो निश्चित तौर पर आप जब उसमें से निकालेंगे तो पेंसिल ही आपको मिलेगी। तो ऐसी सभी घटनाओं की प्रायिकता होती है एक। जो घटनाएं निश्चित हैं, जिनका होना कंफर्म है, उन घटनाओं की प्रायिकता क्या होगी, एक होगी। जैसे दूसरा एग्जांपल अगर हम बात करें, हमने किसी पासे को उछाला और उस पर सात से छोटा कोई अंक आता है, तो आप जानते हैं पासे पर सारे अंक सात से छोटे ही होते हैं, तो निश्चित है कि सात से छोटा ही अंक आपको वहां मिलेगा, इसलिए इस घटना में प्रायिकता क्या होगी, एक होगी। दूसरी जो घटनाएं हैं वो है असंभव घटनाएं हैं, यानी जो घटना घटित हो रही है उसमें जो परिणाम आप चाहते हैं उसका आना असंभव है। जैसे पासे को आपने उछाला और उस पर सात आ जाए, असंभव है। क्यों? क्योंकि पासे पर एक से छः तक के अंक होते हैं, सात वहां पर नहीं होता है। इसी तरह से आपने जो पेंसिल्स बॉक्स में रखी है उसमें से कोई पेन निकल कर आ जाए तो ये भी किस तरह की घटनाएं हैं, असंभव घटनाएं हैं। और असंभव घटनाओं की प्रायिकता क्या होती है, जीरो होती है। यहाँ अगली चीज़ जो हमें ध्यान रखनी है कि जो भी प्रायिकता हम निकालेंगे किसी भी घटना से घटना के घटित होने से संबंधित, उसकी परास सदैव जीरो से लेकर, यानी कोई भी घटना हो, कोई घटना ई है उसकी probability हम निकाल रहे हैं, प्रायिकता हम निकाल रहे हैं, तो वो सदैव जीरो के बराबर हो सकती है या उससे बड़ी होगी और हमेशा एक के बराबर या उससे छोटी होगी। यानी कोई भी घटना अगर घटित होती है, आपसे उसकी प्रायिकता पूछी जाती है, तो वो प्रायिकता ना तो जीरो से छोटी हो सकती है ना एक से बड़ी हो सकती है। यानी ना तो माइनस की कोई संख्या हो सकती है ना एक से बड़ी कोई संख्या या भिन्न हो सकती है, तब ही वो उस घटना की क्या कहलाएगी, प्रायिकता कहलाएगी। तो दो क्वेश्चन तो ये हो गए हैं। तीसरा, यदि किसी घटना की प्रायिकता पी ई है, यानी कोई भी घटना इवेंट कोई ई है, उसकी प्रायिकता पी ई है, तो पी ई नहीं की प्रायिकता क्या होगी? दोस्तों पी ई नहीं को अधिकांशतः हम पी ई डैश भी कह देते हैं, दोनों एक ही वर्ड हैं, पी ई नहीं या पी ई डैश। तो आपको ये ध्यान रखना है कि किसी भी घटना का घटित होना प्लस उसी घटना का घटित नहीं होना, इन दोनों का योग सदैव क्या होगा, एक होगा। यानी या तो वो घटना घटित होगी अथवा नहीं होगी, अगर इन दोनों की प्रायिकताओं को जोड़ा जाए तो हमें हमेशा क्या मिलेगा, एक मिलेगा। तो जैसा कि क्वेश्चन कह रहा है पी ई डैश की प्रायिकता क्या होगी, तो हम यहाँ पर सिंपल सा पक्षांतरण कर रहे हैं, तो पी ई डैश बराबर हो जाएगा एक माइनस पी ई। दोस्तों ये वो कंडीशन है जिससे रिलेटेड बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन अधिकतर पूछे जाते हैं। आगे हम वो क्वेश्चन ले रहे हैं जो बोर्ड एग्जाम में पूछे गए हैं और इस फॉर्मूले पर डिपेंड हैं, यानी इस फॉर्मूले से संबंधित जो प्रश्न बोर्ड परीक्षाओं में पूछे गए हैं, पहले हम वो प्रश्न ले लेते हैं। ये जो क्वेश्चन नंबर चार मैंने लिया है ये बोर्ड एग्जाम 2017 में पूछा गया था। और क्वेश्चन एक जैसे हैं सभी क्वेश्चंस जो इस टाइप के क्वेश्चंस होंगे, जो घटना के घटित होने या नहीं होने से संबंधित प्रश्न होंगे, वो क्वेश्चन अलग-अलग हो सकते हैं लेकिन उनका तरीका सेम रहेगा और तरीके पे आपको गौर करना है। जैसे वो दो ही चीज़ें करेगा, या तो वो घटना के घटित होने की प्रायिकता देगा और नहीं होने की प्रायिकता पूछेगा, या फिर वो घटना के घटित नहीं होने की प्रायिकता देगा और होने की प्रायिकता पूछेगा। दोनों ही कंडीशंस में हमें क्या करना है, देखिए जैसे ये वाला जो प्रश्न आप देख रहे हैं ये बोर्ड एग्जाम 2017 में पूछा गया था, बहुत ही छोटा सा सिंपल सा क्वेश्चन है। यदि ई नहीं की प्रायिकता 0.95 हो तो पी ई की प्रायिकता आपको ज्ञात करनी है। तो देखिए हमें क्या करना होगा, ई नहीं का मतलब हो गया वो आपको दे रहा है P E dash, P E dash बराबर उसने दे दिया 0.95, 0.95 उसने दिया है पी ई डैश, और आपको क्या निकालना है पी ई। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था जिसमें पी ई और पी ई डैश दोनों को जोड़ने पर एक आता है, और यहीं पर आपसे चाहे वो पी ई डैश पूछे चाहे पी ई पूछे, आपको एक में से घटाना है जो उसने दिया है उसे। अगर वो पी ई देता है तो आपको पी ई को घटाना है, पी ई डैश निकल जाएगा, और अगर पी ई डैश देता है तो आपको पी ई डैश को घटाना है और पी ई आसानी से आप ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ एक में से आपको घटाना है 0.95। अब दोस्तों यहाँ भी अधिकतर जो छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, वो एक छोटी सी गलती करते हैं। थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। मुझे एक में से घटाना है 0.95, तो हमेशा ध्यान रखें पॉइंट की संख्याओं में घटाते वक्त पॉइंट के बाद जितने अंक हैं उतने ही अंक उन दोनों संख्याओं में आपको लेने होते हैं। जैसे यहाँ पॉइंट के बाद दो अंक हैं तो यहाँ भी पॉइंट के बाद दो अंक आपको रखने हैं ताकि आप आसानी से इन्हें क्या कर सकें, घटा सकें। अब इसे आपको घटाना है तो अब आप इजी वे में इसे घटा लेंगे और आंसर क्या आने वाला है, 0.05। तो छोटा सा क्वेश्चन था जो बोर्ड एग्जाम में पूछा था। इसी टाइप का एक क्वेश्चन 2019 में पूछा गया और 2019 में क्वेश्चन तरीका वही है, वो आपको घटना के घटित होने या नहीं होने से संबंधित एक चीज देगा और दूसरी पूछ लेगा, लेकिन क्वेश्चन में थोड़ा सा घुमाएगा। कैसे? दो खिलाड़ी हैं ए और बी, शतरंज का एक मैच खेलते हैं और यह ज्ञात है कि ए द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता पाँच बटे छः है, तो बी के जीतने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। अब यहाँ थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस लगाना है। अगर ए जीत रहा है इसका मतलब बी हार गया, और अगर बी जीत रहा है तो इसका मतलब ए हारेगा। तो यहाँ अगर आपको ए के जीतने की प्रायिकता दी गई है तो ए के हारने की प्रायिकता मतलब बी के जीतने की प्रायिकता। तो यहाँ वो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है बी के जीतने की प्रायिकता। मान लीजिए अगर ए के जीतने की प्रायिकता को हम पी ए मान रहे हैं, जो कि मुझे दिया गया है पाँच बट्टे छः, ये है ए के जीतने की प्रायिकता। तो इसी तरह से अब बी के जीतने की प्रायिकता क्या होगी? अगर आप थोड़ा सा सोचें तो बी के जीतने की प्रायिकता होगी ए के हारने की प्रायिकता के बराबर, यानी ए नहीं जीतेगा तो ऑटोमेटिक ही कौन जीतेगा, बी जीतेगा। यानी बी जीतेगा कब, जब ए नहीं जीतेगा। और ये पी ए डैश बराबर क्या होगा, एक माइनस पी ए। अभी अभी हमने ये सूत्र काम में लिया है। अगर वो नहीं की बात कर रहा है तो हम जो घटना वो दे रहा है जिसकी प्रायिकता उसने दी है उसे एक में से क्या करेंगे, घटाएंगे। तो यहाँ सिंपल सा काम है, एक में से आपको किसे घटाना है, पाँच बटे छः को घटाना है। तो लघुत्तम आप लेंगे, एक के नीचे मैंने एक माना है, लघुत्तम ले लिया है तो लघुत्तम आ गया है छः का, तो ये हो गया छः माइनस पाँच। तो कुल मिलाकर आंसर जो है बी के जीतने की प्रायिकता है वो हमें मिल जाएगी एक बट्टे में छः। तो ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं जो इस फॉर्मूले से रिलेटेड एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। कुछ और भी क्वेश्चंस हैं, आप अपनी बुक में एग्जांपल्स वगैरह देखेंगे, आप आसानी से उन्हें कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे ये जो दो प्रश्न मैंने लिए हैं दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, क्योंकि इनमें एक छोटा सा क्लू आपको ढूंढना है। जैसे वो आपको एक छोटा सा क्वेश्चन दे देगा कि निम्न में से कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है, तो आपको इनमें से वो संख्या छांटनी है जो किसी भी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती। और इसके लिए आपको इसे ध्यान में रखना होगा जो थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया है, यानी किसी भी घटना की प्रायिकता ना तो जीरो से छोटी हो सकती है ना एक से बड़ी हो सकती है। वो जीरो हो सकती है, एक हो सकती है, जीरो से लेकर एक के बीच में कोई भी संख्या कोई भी भिन्न हो सकती है, लेकिन ना तो जीरो से छोटी होगी ना एक से बड़ी होगी। और ये दोनों चीज़ें आप कैसे पहचानेंगे, देखिए अगर जीरो से छोटी है तो आपको ये देखना है कि कोई माइनस में तो संख्या नहीं दी गई है, अगर कोई संख्या माइनस में दी गई है तो इसका मतलब वो प्रायिकता किसी भी घटना की नहीं हो सकती है, क्योंकि प्रायिकता कभी भी जीरो से छोटी नहीं होती। और दूसरी चीज़, एक से बड़ी है ये पता लगाने के लिए हमें क्या करना होगा, एक से बड़ा होने का मतलब हो गया जो भी भिन्न आपको दी जाए, अगर भिन्न रूप में दिया गया है तो जो भिन्न आपको दी जाए आपको ये देखना है कि ये उचित है या अनुचित भिन्न है। जैसे आपको दे दिया जाए पाँच बट्टे तीन, तो ये एक अनुचित भिन्न है। अनुचित भिन्न का मतलब जब आप इसमें डिवाइड लगाएंगे तो आपको एक से बड़ी संख्या प्राप्त होगी, तो इसका मतलब ये भी किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती। अगर क्वेश्चन आपको प्रतिशत में दे दिया जाए तो 100% तक तो वो प्रायिकता में आता है, यानी 100% प्रतिशत आपने हटाया, नीचे क्या लगेगा 100। इसका मतलब जीरो से लेकर 100 तक तो अगर कोई प्रतिशत दिया हुआ है तो वो किसी घटना की प्रायिकता हो सकती है। लेकिन अगर उसने प्रतिशत 100 से ऊपर दिया है, वो आपसे कह दे क्या 125% किसी घटना की प्रायिकता हो सकता है, तो यहाँ पर आप साफ-साफ इनकार करेंगे, मना करेंगे, क्योंकि 125% का मतलब हो गया 125 बट्टे में 100, जो कि एक अनुचित भिन्न है, और अनुचित भिन्न होने के साथ-साथ इसका मान एक से बड़ा है, और हम जानते हैं प्रायिकता का मान एक से बड़ा नहीं हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ ये जो दो क्वेश्चन मैंने आपके लिए, अ, लिए हैं, इनमें आप साफ-साफ ये देख सकते हैं कि दो बट्टे तीन एक उचित भिन्न है और दो बट्टे तीन का मान भी एक से छोटा रहेगा, इसलिए ये प्रायिकता हो सकती है। 15% ये भी प्रायिकता हो सकती है, 0.6 है ये भी प्रायिकता हो सकती है। केवल प्रायिकता कौन सा नहीं होगा, जो माइनस की संख्या है वो किसी भी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती। सेकंड जो क्वेश्चन लिया है, यहाँ पर अगर आप गौर करें चार बट्टे तीन है जो कि एक अनुचित भिन्न है, इसका मान एक से बड़ा आने वाला है, इसलिए ये किसी भी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। 30% है, ये प्रायिकता हो सकती है, एक बट्टे दो भी प्रायिकता हो सकती है, और चाहे संख्या कितनी ही छोटी क्यों ना हो लेकिन वो जीरो से एक के बीच में होनी चाहिए, तो वो किसी ना किसी घटना की प्रायिकता ज़रूर होती है, तो ये भी प्रायिकता हो सकती है। आपको तीन चीज़ें ध्यान रखनी है। पहला, अगर वो संख्या देता है तो माइनस की जो संख्याएं हैं वो कभी भी किसी घटना की प्रायिकता नहीं होगी। दूसरा, जो अनुचित भिन्न है वो कभी भी किसी भी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। और तीसरा, अगर प्रतिशत में देता है और प्रतिशत 100 के ऊपर जा रहा है तो वो भी किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। तो ये तीन चीज़ें आप ध्यान रखें ताकि आप इस टाइप के क्वेश्चंस को आसानी से कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अब जो प्रश्न मैंने लिए हैं वो संप्रायिक घटना पर आधारित हैं, और आप जानते हैं संप्रायिक घटना वो घटनाएं होती हैं जैसे आपने कोई प्रयोग किया और उसमें जितनी भी प्रारंभिक घटनाएं होती हैं, मान लीजिए आपने एक पासा उछाला है तो पासा उछालने के बाद सम अंक का आना या विषम अंक का आना, आपने सिक्का उछाला है चित का आना या पट का आना, इस तरह से ये जो प्रारंभिक घटनाएं होती हैं इन प्रारंभिक घटनाओं में आपको ये देखना है कि जितनी भी प्रारंभिक घटनाएं हैं अगर उन सब की प्रायिकताएं आपस में समान आ रही हैं तो वो घटनाएं क्या कहलाती हैं, समप्रायिक घटनाएं कहलाती हैं। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको ये पता लगाना होता है कि इसमें घटनाएं हो क्या-क्या सकती हैं। जैसे ये जो पहला प्रश्न हमने लिया है, क्या किसी सिक्के को उछालने पर चित्त अथवा पट का आना समप्रायिक है? तो यहाँ पर सबसे पहले हम ये पता लगाएं कि अगर हम सिक्के को उछालते हैं तो एक स्थिति तो होती है चित आने की और एक स्थिति होती है पट आने की, यानी या तो चित आएगा या फिर पट आएगा। टोटल स्थितियां कितनी हो रही हैं, दो। तो जब आप इनकी प्रायिकता निकालेंगे तो चित आने की प्रायिकता होगी एक बट्टे दो, पट आने की प्रायिकता भी होगी एक बट्टे दो, यानी दोनों ही स्थितियों में प्रायिकताएं क्या आ रही हैं, समान आ रही हैं। इसलिए किसी भी सिक्के को उछालने पर चित अथवा पट का आना एक समप्रायिक घटना कहलाता है। और इस चीज को यूज किया जाता है किसी भी मैच को स्टार्ट करने से पहले टॉस करके। टॉस करने के लिए हम सिक्का उछालते हैं। कारण उसका क्या है, क्योंकि सिक्के को उछालने के बाद में जो, आप ये कह लीजिए कि सिक्के को उछालने के बाद चित्त अथवा पट का आना समप्रायिक होता है, इसलिए वहां किसी भी प्रकार की चीटिंग नहीं की जा सकती है। इसलिए किसी भी मैच को स्टार्ट करने से पहले क्या उछाला जाता है, सिक्का उछाला जाता है। तो यहां हमारा आंसर क्या होगा, बिल्कुल किसी भी सिक्के को उछालने पर चित्त अथवा पट का आना किस प्रकार की घटना है, समप्रायिक घटना है। दूसरा क्वेश्चन, क्या किसी पासे को उछालने पर सम अथवा विषम अंक का आना समप्रायिक है? तो सबसे पहले तो हमें यह पता लगाना होगा कि पासे को उछालने पर आ क्या क्या सकता है। तो पासे को उछालने पर देखिए एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार आ सकता है, पांच आ सकता है और छह आ सकता है। ये छह स्थितियां बनती हैं किसी भी पासे को उछालने पर, जिसमें से सम अंक तो कौन-कौन से हैं, दो है, चार है और छह है, यानी टोटल सम अंक कितने हैं, तीन, और कुल स्थितियां कितनी हैं, छह। इसलिए आपने जब इसकी प्रायिकता निकाली तो ये आएगी तीन बट्टे में छह, यानी एक बट्टे दो। यहां पर विषम की अगर हम बात करें तो विषम अंक है एक, तीन और पांच, यानी विषम अंक आने की प्रायिकता भी क्या होगी, वही तीन बट्टे छह, यानी कि एक बट्टे दो। तो इस स्थिति में आपने पासे को उछाला, सम अंक आने की प्रायिकता क्या आई, एक बट्टे दो, विषम अंक आने की प्रायिकता क्या आ रही है, एक बट्टे दो। दोनों प्रायिकताएं समान हैं, इसलिए ये घटनाएं क्या कहलाएंगी, समप्रायिक घटनाएं कहलाएंगी। लेकिन अब यहीं पर जो एक डाउटफुल क्वेश्चन है वो है भाज्य और अभाज्य संख्या से रिलेटेड। एग्जाम में अधिकतर पूछ लिया जाता है और कंफ्यूजन हमें रह जाता है। तो यहाँ हम वापस से वही बात कर रहे हैं कि एक पासे को अगर हम उछालते हैं तो हमें एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः इनमें से कोई भी अंक मिल सकता है। इस क्वेश्चन का जवाब देने से पहले हमें यह पता लगाना होगा कि हम भाज्य और अभाज्य कहते किसे हैं। तो नॉर्मली आप यही चीज़ दिमाग में रखें कि अभाज्य संख्याएं वो हैं जो खुद के और एक के पहाड़े में आती हैं, इसके अलावा और किसी के पहाड़े में नहीं आती हैं। और भाज्य संख्याएं वो हैं जो खुद के और एक के अलावा किसी अन्य के पहाड़े में भी आती हैं। जैसे अगर हम यहाँ बात करें तो जो दो है वो अभाज्य है, तीन यहाँ पर अभाज्य है और पाँच यहाँ पर अभाज्य है। जबकि अगर हम भाज्य की बात करें तो भाज्य संख्या यहाँ पर कौन-कौन सी है, चार है और छः है, यानी भाज्य तो ये दो हैं और अभाज्य है एक, दो और तीन संख्याएं। और यहाँ विशेष बात आपको ध्यान रखनी है कि ये जो एक है इसे ना तो हम भाज्य में गिनते हैं ना अभाज्य में गिनते हैं, और यहीं पर हम गलती करते हैं। इस एक को ना तो हमें भाज्य में काउंट करना है ना ही हमें अभाज्य में काउंट करना है। तो सोचिए भाज्य संख्या आने की प्रायिकता तो क्या होगी, दो बट्टे में छः, क्योंकि भाज्य कौन-कौन है, चार और छः, और अभाज्य आने की प्रायिकता क्या होगी, तीन बट्टे में छः। और यहाँ पर दोनों ही प्रायिकताएं अलग-अलग आ रही हैं, इसलिए किसी भी पासे को उछालने पर भाज्य अथवा अभाज्य संख्या का आना समप्रायिक नहीं है। तो दोस्तों इसे थोड़ा सा आप डीपली करें और इसे समझें। एग्जाम में अगर आ जाए तो इस एक को ना तो हम भाज्य में काउंट करें और ना ही हम अभाज्य में काउंट करें, जिससे आप अपना आंसर जो है वो सटीक दे सकें और आपको पूरे अंक मिल सकें। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जो दस प्रश्न किए हैं, दस के दस प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। अगले वीडियो में हम इसी तरह से और जो छोटे प्रश्न हैं और प्लस पिछले एग्जाम्स में जो पूछे गए प्रश्न हैं उनको हम सॉल्व करेंगे। तो ये वीडियो आप देखें, इसकी प्रैक्टिस करें। अगला वीडियो जल्दी ही मैं पोस्ट करूंगा। Thank you.